दोस्तो ड्रक्स केस में शारुख खन के लाडले आरेन खान की वापसी हो चुकी है जेल से और इस वक्त आरेन की रिहाई से खुशी से जुम उटा है पूरा खान परिवार यही वज़ा है कि सेलिब्रेशन की अजारा है आरिन खान के वापस आने की खुशी में और इस वक्त पूरा परिवार काफी राहत की सास ले रहा है आपको पता दे कि क्रूस ड्रग्स मामले में आरिन खान 28 दिनों से NCB के शिकंजे में थे जेल में बंद आरिन खान को गुरुवार को हाई कोट से जमानत मिल गई हालकि जमानत मिलने के दो दिन के बाद आरिन की रिहाई 30 सक्टूबर को होई आरिन खान के जमानत के लिए जमानती कागस की जो पेटी थी वो अंदर रखी गई थी और तो रोड जेल के बाहर लगी जमानत पीटी सुबा तड़ के साड़े पांच बजे ही खोल कर जमानती आदेश ले लिया गया जिसके बाद 30 अक्टूबर को आरेन खान को जेल से रिहा कर दिया गया आरेन खान के घर लोटने की खुशी में खान परिवार तयारियों में लगा है खान फैमिली के ये सेलिब्रेशन्स डबल होने वाले हैं क्योंकि एक तरफ तो आरेन खान घर वापस आ गए हैं और इस बीच दिवाली जैसा त्योहार भी सामने आ रहा है इसी को लेकर खान परि अपने माता पिता के पास रहना चाहती थी लेकिन शारुक और गौरी ने उन्हें दूर रहने को कहा था तो उन्होंने फैसला किया था कि सुलजन के बीच सुहाना को अभी घर नहीं आना चाहिए ऐसे में अब जब सब ठीक हो गया है तो सुहाना खान वापस नियॉयॉक से लौट रही है और ये टाइम वो अपने माता पिता और अपने भाई के साथ ही गुजानना चाहती है इस बीच काफी दिनों से मातम पसरा था खान परिवार में लेकिन अब जब ड्रक्स केस में जमानत मिलने पर आरेन खान वापस आ गए है तो ऐसे में गौरी खान शारू खान के चेहरे पर एक राहत की साथ देखनी को मिली है